students of cbc board class 10th and class 12 कैसे हैं आप सब बच्चों कॉपी चेकिंग बहुत तेज स्पीड में चल रही है आप लोगों की बहुत ही अच्छी तरीके से कॉपी चेकिंग हो रही है लगबग 50% तो complete भी हो गया थे 12 के भी अब लगबग हो ही गया है बस नाम के एक दो सब्सेक्स बचे हो टाइपस अफ स्टूरेंट्स मेरे भी कुछ स्टूरेंट्स है जो एक दो नमबर के कुश्ण बहुत बराबरा लिख देते हैं और कुछ सिर्फ पॉइंट्स लिखते हैं तो ऐसा होता है बच्चों का राइटिंग का पैटर्न स्किल अलग-अलग होता है लेकिन ऐसा नहीं लगीन मार्किंग पैटरन आप ऊसको फॉलो कीजिए वर्ड लेमेट्स को फॉलो कीजिए बट अगर वार्ट लेमेट्स का मेन होता है लिखना है इस टाइप की चीज़ों में वर्ड लिमिट ज्यादा काउंट होती है हाँ जैसे दूसरे सब्सक्राइश में जैसे फाइब मार्स कोईशन है और उसमें कोई तीन नाइन लिखेगा ना चार लाइन तो थोड़ा सा दिखने में आ जाता है कि पता निसमें क्या चीज़ी है ठीक है और कई बच्चे मैजस को लेकर के कुछ बच्चे टैंथ वाले और टूइल्थ वाले फिजिक्स को लेकर कुछ किमिस्ट्री को लेकर के बहुत डरे होते हैं तो टॉप फाइब वैलिड है इस बार भी आप डरिए मत आपने एडिशनल सब्जेक्ट लिय लिए है तो भी डढ़ने की ज़रूरत नहीं है अगर कोई बच्चा फेल हो रहा है तो उस टाइप के केसिस में तो हाँ में सब्जेक्ट जो आपके पांच है उसमें हिंदी और इंग्लिश जो है वह आपका काउंट नहीं होगा वह आप एक्षेंज नहीं कर सकते अडिशनल स उसके अलाबा अगर 10 में आप हैं तो साइंस, मैठ, सोशल साइंस इसमें से अगर किसी को किसी सब्जेक्ट में कम नंबर आया है और उसके बदले अडिशनल पेपर में हो सकता है आईटी हो या कोई और सब्जेक्ट हो जिसमें आप बहुत जादा नंबर लेकिया है तो हला कि अगर जिन बच्चों उन्हें फाइब सब्जेक्ट ही लिए है उन्हें भी ड़ने की ज़ूरत नहीं है रिजल्ट अच्छा ही होगा अच्छे से मार्किंग हो रही है टीचर्स आ ट्राइंग हार्ड कि वह आपको पास कर ले इस टाइम इस टाइम मतलब लास्ट यर टाइम मतलब लेटी तो बच्चों को बच्चे तो डढ़े वेथी टीचर्स के लिए भी सब कुछ नहीं आता ना वेटेज सिस्टम नहीं आता तो end तक हमें भी नहीं पता था कि वेटेल सिस्टम क्या होगा तो लास्ट में सी इने रिवील किया था दो टीचर्स वर्ड लि यानि कि मानलोब टॉक 5 के बावजूद पास नहीं हो पाई या टॉक 5 आपने 5 ही सब्जेक्ट लिया है हो सकता है कि एक सब्जेक्ट में मिनिम्मम पासिंग क्राइटेरिया फॉलो नौ हो पाई या जो भी लिखा है बिल्कुल ही गलत है तो इन दाट केस टीचर नहीं अगर पास कर पाई तो आपके लिए इंप्रूव्मेंट एक्जाम होगा जो आप दे करके फिर एक महीने में पास हो सकते है एक से जादा सब्जेक्ट में अगर पास नहीं हो पाई तो रिपीट एक्जाम आपको देना है पासिंग परसेंटेज 33 है 10th के लिए 12 के लिए 10 वालों के लिए मैं फिर से बताना चाहूंगी कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं मुझे मैसेज बॉक्स में दिखता है कि 10 में भी उन्हें लगता है कि theory और practical में अलग से पास होना है तो मैं बता दूँ चुकि 10 जो है व चेकिंग तो ओव्यस सी चीज है theory और practical मिला करके आपको 33 लाना है अगर हम बात करें 12 की तो देखो प्राक्टिकल में तो 33 परसेंट से जादा आपके आएंगे लेकिन theory अगर 70 marks का है तो 23 आपको लाना है पास होने के लिए ठीक है बोर्ड का result का अगर आप trend देखो तो प्रूर घट रहें लेकिन अभी तो पूरी copy भी चेक नहीं हुए ना जितने चेक हुए उसका स्टाट से ही है ना statistics तो certain databases पर होता है अभी पूरी copy checking तो हुई ही नहीं है तो यह स्टाट चेंज भी हो सकता है तो ऐसा नहीं है कि टॉपर यह हो नहीं सकता कि पूरे 35 लाक्स म जो है वो average to toppers की list में हो ऐसा नहीं हो सकता ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हमारे बच्चे बिल्कुल ही ना पर रहे हो हां जितनी सैंपल उनको मिलिया उसमें ऐसा relevant मालो पास हो पेपर देख कर गे एक average data news में release कर दियागे so you don't have to think जो बच्चे अच्छा लेकर आये हैं आप मत घब आईए कि आप attempt लेकर आये हैं तो आपके number नहीं आएंगे कई बच्चे message कर रहे हैं I'm so sorry मैं personally message नहीं कर पा रही हूँ but देखो आपने attempt लिए और सही attempt लिए फिर आप क्यों घबरा रहे हो आपको क्यों लग रहे है कि आप पास नहीं होगे जो बच्चा attempt नहीं लेगा पिल्कुल नहीं लेगा उसी के fail करने के chances है आपने attempt भी लिया और mixed भी लिखा है न सही गलत का combo तो भी आप पास होंगे ठी है तो इतना डर्ने के बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है आपको मैंने हर वीडियो में लगभगे बताया कि सी बीसी चुकि देखो पैंडमी के बाद का पहला साल है तो लिनियंसी इस वजह से भी बनती है इसके अलावा moderation policy आपने देखा कुछ sets difficult actually में थे तो वहां आपको डर कम आ गए तो ऐसा बोल रहा है बट ऐसी बात नहीं है सी बेसी जो है वो moderation policy officially अनॉंस कर चुकी है साइट पे मेंशन है आप साइट चेक करो तो आपको दिखेगा की disparity नहीं होने देगा सी ठीक है आपने अगर किसी question के मालों कुछ steps आते थे लिख दियें तो ऐसा नहीं है कि आपको step के number नहीं मिलेंगे step के number भी मिलेंगे attempt तो हमने बोला ही था आपको कि ले करके आना है आपको आता हो तो बढ़ियान नहीं आते तो भी question से जो भी relevant information है वो निकाल करके लिख दो बहुत से बच्चों ने attempt लिया है कुछ बच्चे हैं जिन्होंने नहीं लिया है तो अगर आपने बिल्कुल भी attempt नहीं लिया है तो फिर आपको पता है कि आपको उस paper में improvement exam देना है तो be prepared for that यह कोई बड़ी चीज नहीं है आप pass कर जाओगे थोड़ा सा पढ़ लो और अगर आप 5-6 number के भी gap में चल रहे हैं मालो तो आपने attempts लियो होते हैं वहां पर teacher थोड इस marks भी 5-6-7 number तक मिल रहा है तो आप लोगों को इतना वरी करने की ज़रूत नहीं हर दिन मैं अलग-अलग messages देखती हूं बच्चे इतनी बार मैं समझाती हूं मत डरो मत डरो फिर भी आप लोग डरे हुए हो क्यों डरे हुए हो डरने की ज़रूत नहीं है तो आप मान के चलो आप रिपेर दूरों चीज के लिए ठीक है अगर आपने अच्छा लिख है अवरेज मान लों कि अगर कोई बच्चा 80% लाए था प्री बोर्ड में तो आप समझो कि 85-86% बोर्ड में आएंगे ठीक है यह हमेशा होता है कि जितना आपके प्री बोर्ड में उससे प्लस अच्छे से और प्रिपेर हो सको मालो टीचर ने आपको 100% दे दिया आप तो महीं हो और कॉंफिदेंस में आज हो कि भई हमें तो सब आता है तो हम ही ज्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है तो प्री बोर्ड में आज से नहीं जब हम स्टूडेंट है ना तब भी ऐसा हो उन से पूछो कि क्या यह रिजल्ट इतना इंपक्ट करता है हमारे लाइफ को नहीं करता मतब ठीक है ऐसा भी नहीं कि हम जान पूझकर के एक्जाम में जाएं और कुछ ना लिखे हैं लेकिन अगर मालो कुछ बच्चे नहीं पास कर पाए तो इतनी कोई बड़ी बात नही जो आपको जज कर सकता है रिजल्ट कभी है आपको जज नहीं कर सकता है ठीक है आप में बहुत टैलेंट हो सकता है डिफरेंट ज़रूरी नहीं है कि यह जो आपने जो सब्जेक्स लिए हो सकता है कि आपको दूसरे सब्जेक्स में ज्यादा नॉलेज हो यह ज्यादा इंट्रेस्स को फाइंड आउट कीजिए कि आप क्या लाइफ में आगे कर सकते हैं पैशन क्या है क्या कर सकते हो अब वो जमाना बीट गिया जब सब डॉक्टर ये इंजीनियर ही बनते थे अब बहुत सी वेरियेशन आ गई है करियर में ठीक है हर सब्जेक्ट में आप पैरियेशन रखते हैं क्योंकि पैरिंट्स साल बर या अभी तक पूरी मेहनत की है आप जितनी भी रिक्वाइर्मेंट्स होते हैं उसमें कोई कमी नहीं छोड़ते हैं जितना वह कर सकते हैं उससे ज्यादा करते हैं तो ये मतलब नहीं है कि आपके नमबर कम आ जाएंगे तो आपके साथ बुरा बड़ता हो करेंगे डांट देंगे तो पेरेंट्स है तो डांट दिया तो क्या हो किया है कुछ नहीं हो आप खुद को प्रूफ कीजिए ना अगर नमबर मान लो कम मैंने के रही कि सब क्या कम आएंगे मैक्सिमम बच्चे तो पास होंगे लेकिन तो इट इस फेर ना कि हमने महनत नहीं कि हमारा रिजल्ट नहीं आया हम महनत कर लेंगे मौका तो है ना सी बेसी हर साल मौका देती है बच्चों को और बहुत से बच्चे फ़र्म फेल करके अच्छा रिजल्ट लेकर के पास होते हैं यह अपके मार्क शीट को भी बहुत आगे बढ़ गये तो ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सके अपने टैलेंट को पहचाने यह दुखी होना पैनिक करना डरना यह छोड़िये अपने टैलेंट को पहचाने एंड ट्राइड कि आप बहुत अच्छा कर सके तो वीडियो में और कुछ नए इंफॉर्मेशन लेकर के आओंगी तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों तक भी पहुंचाएए सो अल दे बेस्ट